जूनियर पहलवान सागर धनखड़ हत्या मामले के आरोपी ओलंपिक पदक विजेता पहलवान sushil kumar ने अब तिहाड़ जेल प्रशासन से अपने सेल में टीवी लगवाने की मांग की है। sushil kumar ने तिहाड़ जेल प्रशासन को एक एप्लीकेशन लिखते हुए मांग की है कि वह जिस सेल में बंद है, उसमें अकेला कैदी है, ऐसे में वह खुद को अकेला महसूस करता है, इसलिए टीवी की सुविधा उपलब्ध कराई जाए ताकि वह कुश्ती खेल में क्या चल रहा है उसकी जानकारी से भी अवगत रह सके। डीजी ने बताया sushil kumar ने दी है एप्लीकेशन। तिहाड़ जेल के डीजी संदीप गोयल का कहना है कि जेल प्रशासन को sushil pehlawan की तरफ से एक एप्लीकेशन मिली है, जिसमें उसने टीवी लगवाने की मांग की है। सुरक्षा के लिहाज से हाई सिक्योरिटी जेल में रखा है sushil kumar को। जेल प्रशासन का कहना है कि sushil kumar जेल संख्या दो में बंद है और सुरक्षा के लिहाज से उसे हाई सिक्योरिटी जेल में रखा गया है। यही कारण है कि जिस सेल में सुशील को रखा गया है, उसमें किसी और कैदी को नहीं रखा गया है। अभी sushil kumar के आवेदन पर किसी भी प्रकार का कोई निर्णय नहीं लिया गया है। मंडोली जेल में रहते हुए की थी एक्स्ट्रा प्रोटीन डाइट की मांग। पहलवान sushil kumar की जेल प्रशासन से यह कोई पहली मांग नहीं है। इससे पहले जब sushil kumar को गिरफ्तार करने के बाद मंडोली जेल भेजा गया था, तो वहां भी sushil kumar ने अपने पहलवानी का जिक्र करते हुए high protein extra protein diet की सुविधा उपलब्ध कराने की मांग की थी, जिसे जेल प्रशासन ने ठुकरा दिया था। चार माइनस पाँच मई की रात छत्रसाल स्टेडियम में हुई थी सागर की हत्या। आपको बता दें कि, कि पहलवान sushil kumar ने अपने कई साथियों के साथ मिलकर चार और पाँच मई की दरमियानी रात छत्रसाल स्टेडियम में जूनियर पहलवान सागर धनखड़ और उसके साथी सोनू महाल को काफी बुरी तरह मारा था। इस हमले में सागर धनखड़ की मौत हो गई थी। जेल आते समय पुलिसकर्मियों ने सुशील संग ली थी सेल्फी। हाल ही में सुरक्षा के मद्देनजर सुशील को मंडोली जेल से तिहाड़ शिफ्ट किया गया था। सुशील ने जेल प्रशासन से कहा था कि उसकी जान को लॉरेंस बिश्नोई kala jathedi गैंग से खतरा है। तिहाड़ आते वक्त पुलिसकर्मियों ने सुशील के साथ सेल्फी भी ली थी। इस दौरान sushil kumar मुस्कुराते नजर आया था। फोटो सामने आने के बाद सवाल उठने लगे हैं कि क्या उसे जेल में स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जा रहा है।